हमारे साथ ही ऐसा क्यों किया है सरकार ने?
फैसला लेंगे। तो अगर ऐसा हमारे लिए अगर ऐसा फैसला निकाल देते, हमारे पक्ष में कोई फैसला नहीं होता, तो हम फिर से धरना देंगे जयपुर।
तो आज जयपुर
हमें सरकार से पूरी उम्मीद है कि वो हमारे पक्ष में ही फैसला लेगी।
सर, सरकार से उम्मीद है और यही उम्मीद करते हैं हम मुख्यमंत्री जी से कि हमें रोजगार दे, बस हमें रोजगार से निरस्त नहीं करे।
जिस तरीके से सरकार ने एक दूध में से मक्खी निकाल के साइड में कर देते हैं, वैसे किया।
हम यही निवेदन करेंगे कि हमारा कम से कम तुरंत वापिस हमारी इन्टर्नशिप को बहाल की जाए।
तो हमारी सरकार से यही मांग है कि हमें वापस रोजगार दिया जाए।
मुख्य रूप से नमस्कार, मैं हूं Laxman Singh Rathor और आप देख रहे हैं Jaivardhan news. में जिला कलेक्ट्री परिसर में खड़ा हूं और यहां पर मुख्य रूप से मेरे पीछे देख सकते हैं ये युवा मित्र हैं, Rajiv Gandhi युवा मित्र, जो पिछली गहलोत सरकार द्वारा इन्हें इन्टर्नशिप के तहत नियुक्त किया गया था। अलग से कैडर भी इनके जारी करने का प्रावधान था इसके तहत और बाकायदा ये इन्होंने परीक्षा दी। परीक्षा के बाद में इनका इंटरव्यू कॉल हुआ। इंटरव्यू में इन्होंने साक्षात्कार होने के बाद इनका चयन किया गया। लेकिन जैसे ही प्रदेश में सत्ता बदली, भाजपा की सरकार बनी और भाजपा की सरकार द्वारा इन्हें हटा दिया गया और उसी के विरोध के स्वरूप आज ये यहाँ जिला कलेक्टर को ज्ञापन देने आए हैं। जिले भर के Rajiv Gandhi युवा मित्र हैं, इनसे ही जानते हैं कि आखिर पूरा मामला क्या है, कितने लोग जिले में ऐसे हैं। आपका परिचय बताओ पहले।
मेरा नाम राजेंद्र सिंह राव है, मैं राजवास पंचायत में हूँ और मुझे 2 साल हो गए Rajiv Gandhi युवा मित्र में इन्टर्नशिप में कार्य करते हुए। हमारे आर्थिक और सांख्यिकी डिपार्टमेंट से हमारी ज्वाइनिंग है और उसमें हम काम करते थे। उसमें हमारा 3-3 ग्राम पंचायतें अलॉटमेंट की गई थी, जिसमें हमारा मुख्य उद्देश्य और हमारा मुख्य काम ही यही था कि जो पात्र व्यक्ति हैं और वो उनको लाभ नहीं मिल रहा है तो उनको डोर टू डोर जाकर उनकी सत्यापन करवाना, ई मित्र सत्यापन करवाना, पेंशन का करवाना, पालनहार योजना है उसमें उनको लाभ नहीं मिल रहा तो उनको लाभ दिलाना, उज्ज्वला गैस सिलेंडर योजना जो केंद्र सरकार की है उसका लाभ दिलाना। हमारा मेन मोटिव ये था कि राज्य और केंद्र सरकार दोनों सरकारों का आम जन तक इसका फायदा पहुँचे। अंतिम छोर तक जो बैठा व्यक्ति है, जो पात्र है और उसको लाभ नहीं मिल रहा है, वो योजना का लाभ हम डोर टू डोर जाके दिलाते थे। अब विडम्बना ये आ गई है कि 2 साल बाद सरकार आई तो हमें एक पार्टी विशेष का ठप्पा देके नौकरी से बेदखल कर दिया। तो हमारी सरकार से यही मांग है कि हमें वापस रोज़गार दिया जाए, क्योंकि जो युवा साथी हैं इतने टाइम से 2 साल से अपना सारी पढ़ाई वढ़ाई छोड़ के और इसमें ड्यूटी कर रहे हैं। अब स्थिति ऐसी आ गई कि हम घर को कैसे चलाएंगे। तो हमारी सरकार से यही विनम्र अपील है कि हमें रोज़गार दे। हम यहाँ से 5 दिन जयपुर धरना दे के आए हैं। धरने पे हम दिया कुमारी जी मिले, करोड़ी लाल जी मीणा जी मिले, हम राजेंद्र सिंह जी राठौड़ से भी मिले। तो हमें ये आश्वासन दिया गया कि 7 दिन के बाद आपकी पैरवी करके आपको उचित इस पर संज्ञान लिया जाएगा। और अब
बिल्कुल, ये मुख्य रूप से अपने ज़िले में कितने ऐसे युवा मित्र हैं?
हमारे Rajsamand जिले में 85 युवा मित्र लगे हुए हैं, जो कि जून महीने में विज्ञापन आया था आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय का, उसमें हमने फॉर्म भरे थे। उसमें जिसका चयन हुआ उनको सबको जयपुर बुलाया गया, बाकायदा वहाँ इंटरव्यू हुआ, उच्च अधिकारियों ने हमारा इंटरव्यू लिया। उसके बाद हमारा सिलेक्शन प्रोसेस होकर के हमारा सितंबर के महीने में हमारी 3 दिन की ट्रेनिंग संभाग स्तर पर उदयपुर में की गई थी। वहाँ से हमारी ज्वाइनिंग हुई और इसके बाद सरकार भी बदली और बदलते ही 25 दिसंबर का एक आदेश आया था कि भाई आपको 31 दिसंबर आपकी लास्ट है और आपका जो कार्यकाल है वो समाप्त किया जाता है। तो हमारा तो यही आह्वान है मुख्यमंत्री जी से कि भाई हम जो है सरकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार कर रहे थे, जो जिस व्यक्ति को पता नहीं है कि भाई पेंशन मेरी बंद है क्यों नहीं आ रही है, तो उसको जाकर के हम जानकारी दे रहे थे कि भाई आपको KYC करानी पड़ेगी, अंगूठा लगाओगे तो जाकर के आपका पेंशन शुरू होगा, क्योंकि ग्रामीण जानकारी के अभाव में उसको कर नहीं पाते हैं। तो ये हमारा मुख्य रूप से काम था। तो हम यही निवेदन करेंगे कि हमारा कम से कम तुरंत वापिस हमारी इन्टर्नशिप को बहाल की जाए।
बिल्कुल, मुख्य रूप से केंद्र और राज्य सरकार की जो कल्याणकारी योजनाएं उनसे लाभान्वित करने का मुख्य उद्देश्य था, लेकिन इसके लिए जो संघर्ष रहा आपका जयपुर में जो धरना दिया, प्रदर्शन किया, उसके क्या नतीजा रहा?
हम Rajiv Gandhi युवा मित्र जितने भी थे, तो जैसे ही हमारे को बेरोजगार कर दिया था तो सभी मित्र मिलके वहाँ पर जयपुर धरना प्रदर्शन किया। तो 4 से 5 दिन वहाँ पर रुक कर सरकार के खिलाफ हमने ये चीज़ करी थी। तो अभी सरकार ने हमारे को ये बोला कि 7 दिन का आपको एक टाइम अल्टीमेट दिया है कि हमारे मोदी जी आ रहे हैं तो हम 7 दिन बाद वापस आपको जो भी होगा आपको बताएंगे और आपके पक्ष में कुछ रखेंगे। लेकिन हम सरकार से यही मांग करते हैं कि हमारे Rajiv Gandhi जो मित्र है, सिर्फ हमारे को रोज़गार चाहिए और हम केंद्र और राज्य की सरकार की जितनी भी योजना है, अंतिम छोर के व्यक्ति है, गांव ढाणियों में जो लोग नहीं पहुंच पाते, अधिकारी भी नहीं पहुंच पाते हैं, वहां पर हम घर जाके उन योजनाओं को लाभ पहुंचाने का पूरा कार्य कर रहे हैं, ताकि हमारे ऐसे ये फ़ायदा होगा कि जो व्यक्ति गरीब व्यक्ति है, जो वंचित रह गया है, उनको पूर्ण रूप से फ़ायदा मिल सके।
उनको कैसे किस तरह से आम व्यक्ति को जोड़ते हैं? उसको अगर कोई पात्र नहीं है तो उसको हॉस्पिटल ले जाते हैं या जैसे ई मित्र पे ले जाते हैं, कैसे जोड़ते हैं उस व्यक्ति को?
जो व्यक्ति पात्र है या नहीं है, पहले तो उसका एनालाइज किया जाता है कि वास्तव में ये आदमी इस योजना, किसी पर्टिकुलर योजना के लिए पात्र है या नहीं। उसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके हम ये चीज़ करवाते हैं कि भाई हाँ ये इंटाइटल है, तो उसको हम ई मित्र तक ले जाके उसको उस योजना से जुड़वाते हैं। या उसकी किसी योजना में उसका लाभ नहीं मिल पा रहा है, नाम है और फिर भी लाभ नहीं मिल रहा है, तो किस वजह से नहीं मिल रहा है, उन सारी चीज़ों को वेरीफाई करना, उसको ई मित्र तक ले जाना। और बीच में जो बिचौलिए बने हुए थे इतने सारे लोग, जो कि ग्रामीण क्षेत्र के लोगों से बिना बात के पैसे लेके उनको योजनाओं में लाभ भी नहीं दिलाते थे, उनको भी हम उनको हटाना, उनको एक तरह से हम लोगों ने रिप्लेस किया। लेकिन हमारे को इस तरीके से, जिस तरीके से सरकार ने एक दूध में से मक्खी निकाल के साइड में कर देते हैं वैसे किया, ये एक तरह से बेरोजगारी को बढ़ाने वाला कदम था, रोजगार देने वाला नहीं था।
इसमें मुख्य रूप से आपकी उपस्थिति कहाँ रहती थी? ग्राम पंचायतों पे थी या
ग्राम पंचायत के जितने ग्राम हैं, राजस्व ग्राम, उन सभी गाँवों में, ग्राम सारे राजस्व ग्राम, सारी ढाणियाँ, जितना भी एरिया है
वो तो आपका वर्क प्लेस हो गया, लेकिन आप उपस्थिति कहाँ देते, हाजिरी कहाँ पड़ती थी?
BSO office में सर। जी सर, पंचायत पे BSO। और हमारी एक ऐप बनाई हुई थी, उस ऐप पे हमारी ऑनलाइन अटेंडेंस लगा करती थी और हम जहाँ जिस ग्राम पंचायत में जा रहे हैं वहाँ की अटेंडेंस हम वहाँ पे अटेंडेंस लोकेशन के साथ डालते थे सर।
अच्छा, ऑनलाइन ही थी पूरा, उसमें ग्राम पंचायत का कोई प्रत्यक्ष रोल नहीं था?
ऑनलाइन भी थी सर। नहीं, ग्राम पंचायत का प्रत्यक्ष लोग तो ये था कि हम वहाँ से डेटाज लेते थे और डेटा वहाँ पे वापस सप्लाई करते थे, रिसबमिट कराते थे।
हाँ, मतलब फील्ड में ही काम करना था कुल मिला के आपको डेली फील्ड में जाना, इस तरह के लोग हैं उनको आइडेंटिफाई करना, उनको लाभान्वित,
जी सर, उसकी सारी सूचना हमारे BSO को होती थी कि हम आज किस ग्राम पंचायत में हैं और उसके किस ग्राम में आज हम काम करेंगे।
ब्लॉक लेवल के अधिकारी हैं
ब्लॉक लेवल के अधिकारी, BSO, block सांख्यिकी अधिकारी। जी सर।
मुख्य रूप से। एक इससे पहले जैसे ही इसमें आप युवा मित्र से जुड़े, उससे पहले क्या करते थे आप, क्या नाम है?
उससे पहले सर हम कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे थे। मेरा नाम मंजू जाट है, मैं Rajiv Gandhi युवा मित्र में अभी ज्वाइन किया है, 4 महीने हुए इसमें वर्क करते हुए। और सर इससे पहले मैं कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करती थी। जब
तो आप बीच में कैसे लग गए? ये तो दूसरे तो 2 साल हो गए।
जो सर 2 बार ये विज्ञप्ति निकली थी, पहले जो लगे वो पुराने ओल्ड ये 2021 में लगे थे सर, और हम वापस जो नई विज्ञप्ति निकली उसमें हम लगे सर।
अच्छा, तो ये जो जॉब आप इसमें कंपटीशन की किसकी तैयारी कर रहे थे दूसरी,
कंपटीशन की सर मैं सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रही थी।
तो वो क्या छोड़ दी क्या?
नहीं, अभी छोड़ दी है सर, अभी 4 महीने से कुछ नहीं करे, अभी इसमें लगे, उसके बाद मैं कंपटीशन की एग्ज़ाम की तैयारी छोड़ दी सर।
क्या लग रहा है, उम्मीद है सरकार से वापस?
सर सरकार से उम्मीद है और यही उम्मीद करते हैं मुख्यमंत्री जी से कि हमें रोज़गार दे, बस हमें रोज़गार से निरस्त नहीं करे।
अच्छा, ये मुख्य रूप से आपके
अगर सरकार हमारे पक्ष में फैसला लेती है तो ठीक है, नहीं तो हम फिर से ये करेंगे, स्ट्राइक करेंगे जयपुर जाकर।
धरना देंगे।
हमें सरकार से पूरी उम्मीद है कि वो हमारे पक्ष में ही फैसला लेगी।
मुख्य रूप से जैसे आप इतने दिन मिले हैं अलग अलग, उसमें क्या रहा?
हमें ये कहा गया है कि आप 7 दिन तक रुकिए, हम 7 दिन बाद फिर से इस फैसले पर विचार करेंगे और आपके समर्थन में आपका कल्याण हो उसमें हम कोई फैसला लेंगे। तो अगर ऐसा हमारे लिए अगर ऐसा फैसला निकाल देते, हमारे पक्ष में कोई फैसला नहीं होता तो हम फिर से धरना देंगे जयपुर जाकर।
तो आज जयपुर में जब ये आश्वासन मिल गया 7 दिन का, तो आज जिला कलेक्टर में एकत्रित होने का क्या कारण है?
सर, कलेक्ट्री में भी हम ज्ञापन देना चाहते हैं कि ताकि यहाँ के जो MLA हैं उनको भी पता रहे कि यहाँ के कितने लोग RYM हैं और जो न्यू ज्वाइनिंग किसकी हुई है और ओल्ड कितने हैं, ताकि उनको पता चले कि हमें अभी ज्वाइनिंग हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, 3 महीने ही हुए हैं। हम चाहते हैं कि सरकार से कि हमको सोशल मीडिया के थ्रू नहीं आका जाए और हमारी रोज़गार को नहीं छीना जाए और हम जो कार्य करते हैं, जो गरीब से गरीब परिवार है, अंतिम छोर पे जो व्यक्ति बैठा है उनका तक हमने लाभ दिलाया है। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं, आप हमारे ग्राम पंचायत में आके ये चीज़ आंकलन कर सकते हैं कि हमारे गांव में ऐसा कोई परिवार नहीं है जो किसी योजना से वंचित है। अभी विकसित संकल्प भारत की जो योजनाएं चल रही थी, जो अभी कैंप लग रहे थे, उनमें भी हमारी ड्यूटी लगाई गई थी। 31 लास्ट डेट था हमारा, तब भी हमने 28 को भी उसमें ड्यूटी ऑन रखी थी और 31 को भी हमने अपना काम जारी रखा था, क्योंकि हमको पता था सरकार हमारे पक्ष में फैसला लेगी, क्योंकि हमने उनके लिए काम किया है, हम किसी पार्टी विशेष के नहीं है। हमें
ये मुख्य रूप से इन्टर्नशिप का मतलब तो वैसे ही टेम्परेरी हो गया। इन्टर्नशिप जो है लगे हुए हैं तो उसके तो वैसे ही अस्थायी नियुक्ति है।
हाँ सर, वो तो है, पर हम अभी हमारे को टाइम 3 महीने हुए ना, हमारी ज्वाइनिंग को तो तीन महीने हुए ना।
पंचायत सहायकों को भी इसी तरह लिया गया था सर, फिर हमें हमारे साथ ही ऐसा क्यों किया है सरकार ने?
और सर कार्यक्रम उसमें लिखा हुआ था कि अभी तक 2 साल तक है, तो 2 साल कहाँ हुआ है?
और आप एक बार फील्ड में उतर के देखिए, हमारे गांव का हर व्यक्ति हमारे पास आता है, योजना की जानकारी लेना चाहता है।
3 महीने ही तो हुए अभी तक। हाँ, अभी ये स्थिति है सर, हम अगर घर पे।
तो ये इन्टर्नशिप में जो आपके अनुबंध होगा या नियुक्ति हुई होगी उसमें कोई समयावधि दी होगी ना?
सर इसमें समयावधि इन्होंने दी थी, परंतु इसमें अभी सरकार ने एक केडर करा था तो केडर में हमारे को सम्मिलित कर रहे थे, तो हम नई सरकार में यही आस कर रहे थे कि केडर में सम्मिलित करके हमारे को रोज़गार दे। हम सिर्फ रोज़गार की मांग कर रहे हैं और किस प्रकार से हमारे को रोज़गार मिले। और जिस प्रकार से पंचायत सहायकों को लिया गया था उनको भी 9 महीने का ही दिया था, लेकिन जो पिछली सरकार थी उन्होंने उनको स्थायी करके 18,000 मानदेय दिया जा रहा है। तो इन्हीं सभी को मानदेय दे, इसी प्रकार से हमारे को सम्मिलित करके रोज़गार दे।
ये जो नियुक्ति हुई थी इसमें कोई अनुबंध हुआ था?
हाँ, अनुबंध हुआ था। हमें बताया गया था कि आपको 2 साल के लिए तो हम लोग इंटर्नशिप देंगे, उसके आगे हम लोग आपको संविदा के बेस पे कार्यरत आपका जारी रखेंगे और सरकार की जो भी योजनाएं हैं, अगर सरकार अगर चेंज भी होती है तो आपको हटाया नहीं जाएगा और हम लोग आपको निरंतर करते रहेंगे और सरकार के साथ में मिलकर आप हमारा सपोर्ट कीजिए और हमारे साथ में योजनाओं का प्रचार प्रसार करते रहिए और हमारी जितनी भी योजनाएँ आती हैं उनके बारे में आप लोग लोगों तक पहुँचाइए, जानकारी दीजिए उनको, ताकि हम लोग जहाँ तक हमारी नहीं पहुँच बन पा रही हम लोग वहाँ तक अपनी अपनी पहुँच बना पाएँ।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये मुख्य रूप से Rajiv Gandhi युवा मित्र थे जिन्होंने शहर और देहात क्षेत्र में अलग अलग ग्राम पंचायतों में लगे हुए हैं। केंद्र और राज्य सरकार की विभिन्न योजनाओं से आम लोगों को लाभान्वित करने के लिए युवा मित्र जुटे हुए थे और निश्चित तौर पर इन्होंने कार्य भी किया। इन्टर्नशिप के तहत विशेष अनुबंध के तहत इनकी नियुक्ति हुई, लेकिन जैसे ही प्रदेश में सत्ता परिवर्तन हुई इनकी नियुक्ति निरस्त हो गई। इसके चलते ये सभी युवा आक्रोशित हैं, सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि उनकी वापस से नियुक्ति दी जाए, वापस से उन्हें रिज्वाइनिंग देकर उन्हें रेगुलर किया जाए। आप जुड़े रहिए Jaivardhan news के साथ। धन्यवाद।
The Maruti Nandan Grand, Nathdwara स्थित एकमात्र ultra luxurious 5 star hotel.
Rajsamand जिले की एकमात्र 5 star hotel the Maruti Nandan Grand में भोजन की स्वादिष्ट थाली अब सिर्फ 290 रुपए में। श्रीनाथ जी की नगरी नाथद्वारा में इस सुनहरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएं।
Maruti Nandan Grand, think Nathdwara, think Nandan Grand.